हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel education teach Ashok में। तो फ्रेंड्स, आज जो है हम आप लोगों के लिए gk से संबंधित 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रैक्टिस सेट में जितने भी क्वेश्चन हैं सब आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कुछ इन टाइप के क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करेंगे कि मुगल वंश में रंगीला बादशाह किसे कहते थे। उसके बाद इसमें से आपको चार ऑप्शन दिया जाएगा और इसमें आपको राइट आंसर बताया जाएगा। और फ्रेंड्स, ये भी बताया जाएगा कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कब कब पूछा गया है और किस एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है ये SSC CGL tier first में आया हुआ क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, फिर आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है कि एक ही व्यक्ति को कितनी बार भारत का राष्ट्रपति बनाया जा सकता है। तो इसके ऑप्शन है एक बार, दो बार, चार बार, कई बार। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स, एक ही व्यक्ति को जो है भारत में कई बार राष्ट्रपति बनाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। फिर सेकंड क्वेश्चन है कि कौन सा देश कभी भी इंग्लैंड का गुलाम नहीं हुआ। तो इसके ऑप्शन है अमेरिका, पाकिस्तान, चीन, भारत। तो इसका राइट आंसर होगा option number C is right answer. तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा चीन। तो फ्रेंड्स देखिए, चीन एक ऐसा इकलौता देश है जो कभी भी इंग्लैंड का गुलाम नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन आपके कई एग्जाम में पूछा गया है। फिर थर्ड क्वेश्चन है कि बैटन कफ किस खेल से संबंधित है। तो इसके ऑप्शन है हॉकी, फुटबॉल, टेनिस, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स, बैटन कफ जो है ये हॉकी से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन आपके रेलवे एग्जाम में पूछा गया था। फिर फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है कि भारतीय महिला दिवस किसकी याद में मनाया जाता है। तो इसके ऑप्शन है इंदिरा गांधी, महादेवी वर्मा, सरोजिनी नायडू, मदर टेरेसा। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स, जो भारतीय महिला दिवस है ये सरोजिनी नायडू की स्मृति में मनाया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव है कि नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है। तो इसके ऑप्शन है रेटिना, कॉर्निया, लेंस या पूरी आंख को। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, नेत्रदान में जो है कॉर्निया को दान किया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है। तो इसके ऑप्शन है जॉन्डिस रोग, हीमोफीलिया रोग, स्कर्वी रोग या एनीमिया रोग। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, हीमोग्लोबिन की कमी से जो है एनीमिया नामक रोग होता है। तो फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन आपके कई एग्जाम में पूछा गया है। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन है कि विश्व जल दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है। तो इसके ऑप्शन है दस मार्च, चौदह मार्च, बाईस मार्च, चौबीस मार्च। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स, विश्व जल दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष बाईस मार्च को मनाया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर एट है कि ऊंचाई नापने के लिए किस यंत्र का इस्तेमाल होता है। तो इसके ऑप्शन है अल्टीमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर, प्लेनीमीटर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए ऊंचाई नापने के लिए जो है अल्टीमीटर का प्रयोग किया जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है कि भारत में सबसे ज़्यादा दूध किस राज्य में उत्पादित होता है? तो इसके ऑप्शन है पंजाब, हरियाणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए भारत में सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन जो है ये यूपी में होता है। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स अगर आप सबको वीडियो पसंद आता होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए अगर आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं तो इससे जो है हमें ज़्यादा खुशी होता है और फ्रेंड्स हम आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा और SUBSCRIBE करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। फिर फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्य अवधि है। तो इसके ऑप्शन है नौ वर्ष, छः वर्ष, पाँच वर्ष, तीन वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की कार्य अवधि जो है ये नाइन ईयर्स होता है। और फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि हमने अपने इसी चैनल पर इस टॉपिक पर वीडियो बनाया था कि सागर से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं या पूछे जाने की संभावना है, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जो है हमने सभी क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन किया। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जो है हमने कुछ इन टाइप के क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन किया है कि लाल सागर से किस देश की सबसे लंबी सीमा लगती है, या फ्रेंड्स लाल सागर से किस देश की सबसे छोटी सीमा लगती है, या भूमध्य सागर से किस देश की सबसे लंबी सीमा लगती है। तो फ्रेंड्स ये जितने भी टाइप के क्वेश्चन सागर से संबंधित आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं हमने इस वीडियो में बताया है। तो, तो अगर आप लोग इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग प्लीज़ एक बार इस वीडियो को जरूर जाकर देखिएगा। तो फिर आए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी। तो इसके ऑप्शन है nineteen ninety two, nineteen ninety three, nineteen ninety five, nineteen ninety six. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए विश्व व्यापार संगठन की स्थापना जो है 1995 में हुआ था। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि विश्व डाक संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसके ऑप्शन है जिनेवा, बर्न, वियना, नीदरलैंड। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए विश्व डाक संघ का मुख्यालय जो है बर्न में स्थित है। और फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि अभी जो है हम आपसे एक क्वेश्चन पूछेंगे और जो भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देगा उस स्टूडेंट के कमेंट को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे और उसे अप्रिसिएट भी करेंगे। और फ्रेंड्स अगर उसका कोई यूट्यूब चैनल है तो उसे प्रमोट भी करेंगे। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि सड़क प्रणाली में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो इसके ऑप्शन है चौथा, तीसरा, पहला, दूसरा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा।
तो फ्रेंड्स देखिए सड़क प्रणाली में जो है भारत का तीसरा स्थान है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि मुगल वंश में रंगीला बादशाह के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन आपका SSC CGL tier first में पूछा गया था। तो फिर आए इसके ऑप्शन जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसके ऑप्शन है बहादुर शाह, मोहम्मद शाह, जहांगीर, फर्रुख सियर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए मुगल वंश में जो है रंगीला बादशाह मोहम्मद शाह को कहा जाता था। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि उस संघ राज्य क्षेत्र का नाम बताइए जहां निर्वाचित विधानसभा और मंत्रिपरिषद हैं। तो इसके ऑप्शन है लक्षद्वीप, पांडुचेरी, अंडमान निकोबार, दमन एवं दीव। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए पांडुचेरी में जो है निर्वाचित विधानसभा और मंत्रिपरिषद हैं। तो फिर आइए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि कितने शहरों में महाराजा जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण करवाया? तो इसके ऑप्शन है पाँच, एक, तीन, दो। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए महाराजा जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण जो है ये पांच शहरों में करवाया था। तो फ्रेंड्स फिर आइए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि चित्तौड़गढ़ किस वंश की राजधानी थी? तो इसके ऑप्शन है चौहान, हाड़ा, सिसोदिया, राठौड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए चित्तौड़गढ़ जो है ये सिसोदिया वंश की राजधानी थी। तो फ्रेंड्स ये जितने भी क्वेश्चन है सब आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स देखिए रेलवे एनटीपीसी का एग्जाम आने वाला है, तो, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो को एक से दो बार जरूर देख लीजिएगा। और फ्रेंड्स ये जितने भी क्वेश्चन है इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। फिर क्वेश्चन नंबर एटीन है कि प्रसिद्ध गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है? तो इसके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, बिहार। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए गोलकुंडा किला जो है ये तेलंगाना राज्य में स्थित है। तो फ्रेंड्स फिर आइए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि वर्तमान समय का डॉट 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 विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करते थे। तो, तो फ्रेंड्स इसके ऑप्शन है हम्पी, मैसूर, बेलूर, श्रीरंगपट्टनम। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स वर्तमान समय का जो हम्पी है ये विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करते थे। फिर हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि अकबर की प्रशासनिक सीट थी। तो इसके ऑप्शन है इलाहाबाद, दिल्ली, आगरा, लखनऊ। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स देखिए अकबर की प्रशासनिक सीट का नाम था दिल्ली। तो फ्रेंड्स ये जितने भी क्वेश्चन है सब आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स फिर चलिए हम आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं और देखते हैं कि कौन स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देता है। और फ्रेंड्स जो भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का आंसर सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देगा उस स्टूडेंट के कमेंट को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे, उसे अप्रिसिएट भी करेंगे। अगर कोई उसका यूट्यूब चैनल है तो उसे प्रमोट भी करेंगे।
तो फ्रेंड्स मेरा क्वेश्चन है कि किस मुगल शासक ने ताजमहल बनवाया है? तो इसके ऑप्शन है शाहजहां, हुमायूं, जहांगीर, अकबर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर जो है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। तो तो फ्रेंड्स देखते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर कौन स्टूडेंट सबसे पहले कमेंट बॉक्स में देता है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आप सबको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।